तो नमस्कार मित्रों, आज के इस एपिसोड में हम देखेंगे कि कैसे चिंटू ने की अपनी चाची की धुलाई। जावा और JavaScript में फ़र्क तो चिंटू भी बता देता है, जावा और JavaScript में फ़र्क तो चिंटू भी बता देता है, लेकिन Map और ForEach में फ़र्क कोई नहीं बता पाता। तो स्वागत है आप सभी का Padhega India में, और आज के इस एपिसोड में हम कौन किसकी धुलाई किया है ये नहीं देखने जा रहे हैं। तो आज की हमारे इस इंटरव्यू सीरीज़ में हम देखेंगे कि कैसे कैसे नहीं, आखिरकार अंतर जो है, असली अंतर और छूमंतर क्या है, what is the difference between JavaScript के दो array methods हैं, ये काफ़ी पॉपुलर हैं और काफ़ी पूछे जाने वाले चीज़ हैं। तो Map और ForEach में क्या अंतर है? लोग बोलते हैं कोई अंतर ही नहीं है। आय हाय मित्रों, तो क्या करें हम, हमारा भेष बदलना पड़ गया क्योंकि पिछले वाला जो रिकॉर्डिंग था वो हमें अच्छा नहीं लगा, तो इसीलिए हम अब दूसरे दिन आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करके फिर से रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो आइए आ जाते हैं हम आपको Map और ForEach में ये जो भाई भाई का रिश्ता है वो आपको समझाने के लिए। हाँ, तो आइए अब हम अपने चलते हैं टर्मिनल पे और हम फटाक से लिखेंगे Map वर्सेस ForEach, और ये खुल गया हमारा फाइल। ऑल राइट, तो अब इस फाइल में हमें क्या-क्या लिखना है, घंटा नहीं, तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं एक अरे है, तो ये एक array मेथड है। तो कॉन्स्ट, क्या वो कुछ आइडिया दीजिए, आइडिया दीजिए, आइडिया दीजिए, बच्चे, ठीक है, तो बच्चे हम इसमें लिखते हैं, बच्चे हैं यहाँ पे, कुछ कुछ बच्चे हैं यहाँ पे हमारे पास। तो सबसे पहला बच्चा आता है वो है चिंटू, जी हाँ, और फिर उसके बाद जो दूसरा बच्चा आता है हमारा वो है पिंटू, ठीक है, और जो तीसरा बच्चा आता है वो है हमारा घंटा, ठीक है, घंटा भी नाम होता है, ऐसे ऐसे मजाक नहीं चल रहा है यहाँ पे, बता दे रहे हैं हम आप लोगों को। ऑलराइट, तो अब हमें इसमें क्या करना है कि सारे बच्चों के आगे जो है तो मिस्टर लगाना है, ठीक है। तो आपको कहीं पे लिस्ट रेंडर करना है या कुछ इस तरह से करना है या अरे मॉडिफाई करना है, कहीं भी आपको फाइल में सेव करना है, कुछ भी करना है, व्हाट एवर रीज़न। तो इसके लिए आप क्या यूजुअली करते हैं, तो आप एक फॉर लूप लिखते हैं, let I equals to zero, और उसके बाद आप क्या करते हैं, आई प्लस प्लस करते हैं, और इसके बीच में एक कंडीशन डालते हैं जो रहता है बच्चे dot length is less, I is less than बच्चे dot length. Let's uh, name this as नेम्स, ठीक है। अब यहाँ पे हमें फिर से एक सेमी कॉलन डालना है और यहाँ पे हमें डालना है ऐसे। और देखिए अगर हम ऐसे कर रहे हैं तो हाँ, तो यहाँ पे अब हमारे पास नेम को हम चलिए क्या करते हैं, सब में हमें एक मिस्टर लगाना है। तो सबसे पहले हम कंसोल लॉग कैसे, इसको एक एक एलिमेंट को एक्सेस करने के लिए हमें क्या करना होगा, तो कंसोल लॉग में हम अभी आपको दिखा रहे हैं। फॉर एग्जांपल हमें चाहिए नेम्स और उसमें हम आई लिख देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमें एक एक का नाम मिल जाएगा, ठीक है। ऑलराइट, तो यहाँ देखिए चिंटू पिंटू घंटा, तीन गो नाम मिल गया हमको। तो अब हमें क्या करना है बताइए। देखिए तो अब हमें सबके नाम में जो है वो चिंटू लगाना है, नहीं नहीं मिस्टर लगाना है। तो ये सब अब मिस्टर हो गए, इनकी शादी जल्दी होने वाली है। ऑलराइट, तो अब आप ये तो एक काम ये कर सकते हैं कि यहाँ पे आप एक नया अरे बना सकते हैं, कॉन्स्ट मैरिड मिस्टर नेम्स लिखते हैं। क्या यार, मिस्टर नेम्स इक्वल्स टू यहाँ पे ये एक अरे बना दिया हमने। और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम पुश कर रहे हैं मिस्टर नेम्स डॉट पुश। आपको पता है ना, मैप के अंदर चीज़ें घुसाने के लिए हम यूज़ करते हैं। और जो हमारे पास इसमें हम टेम्पलेट स्ट्रिंग यूज़ कर सकते हैं या जो मन करे वो आप यूज़ कर लीजिए। तो आराम से यहाँ पे हम लिखते हैं मिस्टर, और हम इसमें क्या करेंगे, और इसमें हमें एक्सेस चाहिए जो पुराना नेम था वो हम कैसे एक्सेस करेंगे, नेम्स और जो आई से, आई जो है इंडेक्स है। ऑलराइट, और फिर अगर हम इसे लॉग करते हैं console dot log mister names, आप ओरिजिनल अरे को भी मॉडिफाई कर सकते हैं, मगर मैं उसे नहीं मॉडिफाई करना चाहता हूँ for some whatever reason. Okay, तो चलो अब देखो कि अब क्या हो रहा है। तो mister Chintu mister Pintu mister घंटा, ठीक है, आ गया ना। तो इतना हमें ये सब ऐसे करना पड़ा, इतना झंझट झेलना पड़ा। तो इसके लिए हम एक सिंपल तरीका अपनाते हैं, सिंपल तरीका, सिंपल तरीका आ, मैंने सबको कमेंट कर दिया है। और अब देखिए ये चीज़ हमें ForEach में करना रहता तो हम कैसे करते हैं, ForEach में भी सेम करना पड़ता हमें, बस मिस्टर नेम्स जो है वो रहेगा ही। और यहाँ पे हमें क्या करना होगा कि जो नेम्स है इसमें हम ForEach लगाते हैं और ये एक कॉल बैक फंक्शन लेता है। ऑलराइट, तो इसमें हम कॉल बैक फंक्शन में ये सबसे पहले जो नेम है वो वैल्यू एक्चुअल जो इस पे इटरेट करेगा वो लेगा।
और वहाँ पे उसके बाद ये क्या करेगा, उसके बाद इंडेक्स मिलता है इसमें और फिर उसके बाद नॉर्मल अरे मिल जाता है जिसको आप कम्प्लीटली इग्नोर कर सकते हैं because it is pretty much useless, all right. और यहाँ पे हम एरो फंक्शन पास कर दे रहे हैं आराम से, आप लोग देख सकते हैं। और फिर अब इसके बाद हमें क्या करना है कि अब इसके बाद हम आपको दिखाते हैं कि इसमें हमें कंसोल लॉग में कि हमें दोनों चीज़ें मिल जाती है, कंसोल लॉग और यहाँ जो आ गया हमारा नेम। और कितना आसान है ये कंसोल इसका यूज़ करना। और यहाँ पे हमारे पास इंडेक्स, ठीक है, आई, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए चिंटू ज़ीरो, पिंटू वन, घंटा टू। तो मतलब कि इतना जो हमने कोड फालतू में लिखा ये मतलब बेवकूफ़ी थी, राइट राइट। जब हम ForEach यूज़ करके इतना सा काम को ये जो पूरा इतना है इसे ऐसे बना सकते हैं तो क्यों ना इसे यूज़ किया जाए। तो अब आगे आइए, अब यहाँ पे हम देखते हैं कि अब इसे मॉडिफाई करना है हमारे पास, तो हमें वही क्या करना होगा, मिस्टर जो सेम कोड है वो हम पुश करेंगे, मिस्टर नेम्स डॉट पुश, और जो हमारा यहाँ से हम्म, वही टेम्पलेट स्ट्रिंग डालेंगे, और या तो बिना टेम्पलेट स्ट्रिंग का करना है तो आप डायरेक्टली यहाँ पे कर सकते हैं, मिस्टर स्पेस डाल दीजिए और फिर यहाँ पे प्लस लगा के नेम लिख दीजिए, तो नेम एक्सेस मिल रहा है, उसके आगे हम मिस्टर डाल रहे हैं और वो स्ट्रिंग को हम इसके अंदर पुश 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 करते जा रहे हैं। तो ऑल राइट, अब यहाँ पे हम लॉग कर देते हैं console dot log mister names, ठीक है। अब यहाँ पे आइए और देखिए mister Chintu, mister Pintu, mister घंटा, तो, तो ये काफ़ी कोड अब जो है वो हमारा साफ़ सुथरा हो गया है। लेकिन हम इस कोड को बहुत और साफ़ सुथरा कैसे बनाते हैं, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम और एक काम कर सकते हैं, और एक काम कर सकते हैं, वो काम है ForEach का। जी हाँ, तो ForEach में देखिए कितना आसान हो जाएगा ये, const mister sorry I mean map का। तो map का इस्तेमाल देखिए क्या कर, करा रहे हैं हम अभी। तो मिस्टर यहाँ पे अब ये जो है मिस्टर नेम्स ये आ जाएगा और इसे हम कमेंट कर देते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए यहाँ mister names equals to names dot map, और यहाँ पे ये सेम कॉल बैक फंक्शन लेता है जो सेम जो अरे ForEach लेता है। तो मित्रों मेरे घर पे, घर के बेडरूम में एक कबूतर पंखे पे बैठ गया है, तो लेट्स इग्नोर हिम। तो इसमें हमें बस कुछ नहीं करना है, लेकिन इट्स प्रीटी सिंपल। तो हम इसे बिना कुछ डाले ऐसे एन डालते हैं, एन मतलब कि नेम हो गया इक्वल्स टू, और ऐसे करके हम इसमें मिस्टर, मिस्टर और यहाँ प्लस एन, और यहाँ पे देखिए कि हम कंसोल डॉट लॉग और मिस्टर नेम्स, ठीक है, ठीक है।
यहाँ देखिए, ओ तेरी, अब भी बिल्कुल सेम रिजल्ट आया है मित्रों। तो आपको दिखा कि कैसे हमने चमत्कार और हाँ चमत्कार कर दिया है। तो ठीक है, तो अब इसके लिए आपको ForEach में अगर आप ये चीज़ चलाना चाहते, सेम चीज़ को मैं अगर ForEach में बदलता हूँ तो सी डी ForEach, ये कॉल बैक नहीं चाहिए, ओह नो, ठीक है। तो अब हम देखिए इसको चला रहे तो आ, ई का हो गया, ई तो अनडिफाइंड आ रहा है बबुआ। हाँ, तो पहला डिफरेंस और मेन डिफरेंस ये है कि जो ForEach है वो रिटर्न कुछ भी आप इसको करवाइएगा तो एक्चुअली ये कोड को मैं एक लाइन से दो लाइन में अगर बदलूं तो ये हो जाएगा यहाँ पे, ओह नो, यहाँ पे ये करली ब्रेस के अंदर आ जाएगा और यहाँ पे रिटर्न आएगा और यहाँ पे ये आ जाएगा, ठीक है। एन है भाई साहब यहाँ देखिए, ठीक है। तो ये भी सेम इक्विवेलेंट है जो हमने शॉर्ट हैंड फंक्शन लिखा था, और लेकिन इसे देखिए फिर भी ये अनडिफाइंड आ रहा है। लेकिन ये क्यों होता है, क्योंकि ForEach में हम घंटा भी रिटर्न कराएंगे तो घंटा भी नहीं होगा। और यहाँ पे बस अगर हम यहाँ पे Map करते हैं और इसमें जो भी चीज़ें हम रिटर्न कराएंगे तो ये सारे उसको एक नए अरे में स्टोर करके हमें ये दे देगा, इस वेरिएबल में हम इसे स्टोर करा रहे हैं। तो पहला और ये मेजर डिफरेंस होता है Map का। तो लेट सपोज कि ये हमने कर लिया ऑल राइट, तो अब हमें और क्या करना है, अब हम चाहते हैं कि एक हमारे पास नंबर मिले हैं, कॉन्स्ट सिंपल नम, नम्स बोल देते हैं इसे, नम्स इक्वल्स टू, और इसमें अरे में one two three four five, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि एक नया अरे बनाना है, इसमें सबका स्क्वायर लिखना है, ठीक है, ओके। तो अब हम क्या करा सकते हैं, इसको आराम से लूप कराएंगे हम, वही सेम यहाँ पे कॉन्स्ट एस क्यूज या स्क्वायर्स जो भी बोल लीजिए आप, और यहाँ पे हम सीधे वही सिंपल जो नम्स डॉट Map लगाते हैं, और जो क्या कॉल बैक फंक्शन लेगा ये सिंपली, तो हम डालते हैं एन और इसमें हम एन इंटू एन करा देते हैं, सिंपल सिंपल। और ये देखिए कुछ नहीं आया क्योंकि हमने कंसोल लॉग नहीं किया। तो यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग भी लिखना बहुत ही ज़रूरी है बचुआ लोग। तो यहाँ पे अब हम यहाँ एस क्यूज, ठीक है, यहाँ देखिए one four nine sixteen twenty five okay great great alright तो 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 अब इसमें ये मेन डिफरेंस था गाइस। और दूसरा डिफरेंस ये है, मैं दूसरा डिफरेंस आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे, लेकिन और एक आप चीज़ ध्यान में रखिएगा, अगर आप इसको चेक करना चाहते हैं कि सिर्फ जो इवन स्क्वायर नंबर्स हैं वो अगर आपको फ़िल्टर कराने हैं तो वो कैसे कीजिएगा। तो यहाँ पे हम इसे इवन स्क्वायर्स बुलाते हैं और यहाँ पे अगर हम यहाँ चेक करें इवन के लिए आप कैसे चेक कीजिएगा, तो हम एक टर्नरी ऑपरेटर, खैर छोड़िए मैं आपको बेसिक से समझा दूंगा। तो यहाँ पे ये आ गया ऐसे, और यहाँ पे हम if else लगाते हैं, तो if n is equals to n percent, even number हम ऐसे ही चेक करते हैं, n percent two triple equals zero then it's even, otherwise तो ये मॉड्यूलो साइन होता है गाइस, परसेंट टू से मतलब डिविजिबल है तो ये इवन है, नहीं तो नहीं है, ठीक है। तो जैसे जो रिमाइंडर आएगा तो टू को हम टू से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर ज़ीरो आएगा, और तो वही हम इसे अभी कंपेयर कर रहे हैं। तो हम इसे रिटर्न करा देंगे, जो इवन नंबर हमें स्क्वायर इसका जो था वही टू इंटू टू, ठीक है, sorry I mean n into n, okay cool. अब यहाँ पे देखिए कि अगर मैं यहाँ पे इसे लॉक करता हूँ इवन स्क्वायर्स, तो यहाँ देखिए क्या होगा। यहाँ देखिए अनडिफाइंड फोर अनडिफाइंड सिक्सटीन अनडिफाइंड, झटका लगा मित्रों, झटका कोई नहीं। तो आइए अब मैं समझा रहा हूँ कि इसका मतलब जब हम कुछ नहीं रिटर्न करेंगे तो उस अरे के प्लेस पे ये एक अनडिफाइंड भेज देगा। ओके ओके कूल कूल। तो यहाँ पे लेट्स जस्ट ये भी हो गया हमारा इवन स्क्वायर्स। तो इसको एक्चुअली हम और अच्छे तरीके से I guess हम और एक दूसरा चीज़ जो है हम, हम इसमें एक फ़िल्टर लगा सकते हैं कि यहाँ पे देखिए हमारे पास, आप चलिए मैं आपको एम डी एन पे लेके चलता हूँ थोड़ा, M D N filter array dot prototype dot filter, तो ये है हमारा फ़िल्टर। जैसे देखिए यहाँ पे हमें बस कंडीशन डालना पड़ता है कि जो भी क्या है, और ये जो है वो उस अरे को छांट देता है जो भी कंडीशन ट्रू होगी। So if true return element for new array if true, तो ठीक है। तो यहाँ पे हम सिंपली यहाँ पे आएंगे और इसमें चेंज कर देंगे यहाँ पे डॉट फिल्टर, ठीक है, ठीक है ना। तो Predicate this args, okay this is complicated, but मैं हूँ ना चाहने का नहीं। तो यहाँ पे बस इसमें I guess कि we need to just pass a call back, it takes a call back. So these are all the higher order functions guys. तो यहाँ पे सेम जैसा Map में हमने किया तो सेम यहाँ भी होगा। तो यहाँ पे हमें जो नंबर मिलेंगे और वो हम इसमें कंडीशन दे देते हैं कि जो है वो, वो क्या is नॉन चेक करते हैं हम। तो इट्स प्रीटी सिंपल, ये नंबरिक वैल्यू लेगा तो हम इसमें एन डालेंगे तो इज़ नॉन है या जो भी है, और इसे हम उल्टा कर देंगे, रिवर्स कर रहे हैं। इज़ नॉन मतलब कि नॉट अ नंबर नहीं है तो उसे ट्रू कर उसे फॉल्स कर दो, ये ट्रू में भेजेगा, is not a number, it should be true. तो अब देखिए, अब हम अगर ट्राई करते हैं तो ये देखिए 4 और 16 आया। ऑलराइट, और जो इसके लास्ट में हम जो भी रिटर्न करेंगे चेन किया हुआ वो इसमें स्टोर हो जाएगा, ना कि ये जो पहले वाला स्टोर हो जाएगा, पहले वाला। तो आई होप कि आपको अब Map और ForEach में डिफरेंस क्लियर हो गया है। और परफॉर्मेंस वाइज अगर कोई पूछे कि कौन फास्ट है तो आप सिंपली you can say कि सबसे फास्ट फॉर लूप है, उसके बाद ForEach in many cases, और, अ, Map भी जहां आपको अच्छा लगे वहां यूज़ कर लीजिएगा। मोस्टली रिएक्ट में हम रेंडरिंग कराने के लिए Map का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि ये एक नया अरे रिटर्न करता है, बिना इस अरे पे कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होता है, ForEach में भी नहीं होता है, और ये बस एक नया अरे रिटर्न करता है। और इस पे हम इस तरह से मेथड जो है वो चेंज कर सकते हैं, प्रीटी सिंपल। ऑलराइट, तो I guess guys this is it. I hope कि आपको वीडियो बहुत बहुत अच्छा लगा हो। तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं मेंबरशिप ज्वाइन करके, Patreon ज्वाइन करके, और लाइक और शेयर सब्सक्राइब तो ज़रूर आप लोग कर ही दीजिएगा। जो नहीं करेगा उसको यार ओ ये क्या गलत बात मित्रों। तो ठीक है, अगर नहीं है अच्छा लगा वीडियो तो आप लोग दो डिसलाइक दे देना, ठीक है ना। और बस सीखते रहिए, खेलते रहिए, कूदते रहिए, और हम आपसे जल्द ही मिलेंगे। और वीडियो देखने के लिए बहुत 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 धन्यवाद। Bye bye.